अगर आप भी सारे नाश्ते खाकर बोर हो चुके हैं, कुछ नया ट्राई करना चाहते हैं ना तो ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आएगी। बनाने में बहुत ही आसान है, ना बेसन, ना सूजी, ना मैदा, ना ही कोई आटा। बिना इसके ये रेसिपी बनने वाली है और सच में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। रेसिपी अच्छी लगेगी तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। यहाँ पर हमने हाफ़ कप के जितना साबूदाने को भिगो कर रख दिया था दो घंटे के लिए और ये काफ़ी अच्छे से फूल चुका है, देख सकते हैं आप। तो ये देखिए, जब साबूदाने को आप इस तरीके से मैश करेंगे ना तो ये बहुत ही अच्छे से मैश हो रहा है। तो ऐसा ही हमें चाहिए था। आप चाहें तो आप इसको रात में भी भिगो कर रख सकते हैं, अगर नाश्ता आपको सुबह बनाना हो तो। तो देखिए, साबूदाना अच्छे से फूल चुका है। तो अब इसको हम पलट लेते हैं एक मिक्सिंग बोल में। और इस नाश्ते में हम कोई बेसन, कोई सूजी, मैदा कुछ भी इस्तेमाल नहीं करने वाले हैं। तो अब इसमें थोड़ा सा डालेंगे काला नमक, इससे ना बहुत बढ़िया इसका टेस्ट आता है काले नमक से। एक बड़े चम्मच डालेंगे चाट मसाला। अगर चाट मसाला नहीं है तो अमचूर पाउडर डाल दीजिएगा थोड़ा सा। काली मिर्च का पाउडर भी ऐड करेंगे आधी छोटी चम्मच के जितना। और थोड़ी सी कटी हुई हरी मिर्ची भी डालेंगे। उसके पहले हम इसमें डालते हैं एक छोटा चम्मच जीरा और अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल देते हैं। और अगर आप हरी मिर्ची इसमें ना खाएँ ना तो फिर थोड़ी सी लाल मिर्ची भी ऐड कर सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो। तो थोड़ी सी हरी मिर्ची ऐड कर देते हैं, तीखा मैंने थोड़ा सा ज़्यादा ही डाला है। और बारीक कटी हुई प्याज भी डालेंगे। और यहाँ पर हमने उबले हुए आलू लिए हैं, जो कि हमने बड़े साइज़ के चार आलू लिए हैं। तो आलूओं को भी इस तरीके से हाथों से तोड़ कर डालेंगे। इसमें ग्रेट बिल्कुल नहीं करना है आलूओं को, हाथों से आपको तोड़कर ही डालना है, कद्दूकस बिल्कुल मत कीजिएगा। तो आलू इसमें थोड़ा सा आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं, ज़्यादा कम जैसा आपको पसंद हो। और फाइनली लास्ट में डालते हैं हरी धनिया खूब सारी, मतलब मेरे लिए खूब सारी, आप कम डालना चाहते हैं तो कम डालिएगा। और थोड़ा सा ऐड करेंगे सफ़ेद नमक, तो हमने काला नमक भी डाला है तो हिसाब से ही डालिएगा। और अब इन सारी चीज़ों को बढ़िया से मिक्स कर लेते हैं। मैंने इसमें बहुत ही लिमिटेड चीज़ें इस्तेमाल की हैं आज इस नाश्ते को बनाने के लिए, क्योंकि हर टाइम पे सभी के घरों में बहुत सारी चीज़ें नहीं होती हैं ना, तो ये बहुत ही सिंपल सा है, लेकिन इतना ज़्यादा टेस्टी है कि बस फटाफट आप इसको बनाइए। कोई ज़्यादा मेहनत नहीं है, कोई इसमें बहुत ज़्यादा झंझट नहीं है। तो थोड़ा थोड़ा सा पोर्शन लेंगे और इस तरीके से लंबे लंबे इस तरीके बना लेते हैं सिलेंड्रिकल शेप में। आप चाहें तो इसकी टिक्की बना सकते हैं, पकौड़े बना सकते हैं, मतलब जो भी आपको पसंद हो। तो मैंने इसको ऐसे लंबा लंबा ही रखा हुआ है, ये देखने में थोड़ा सा अच्छे भी लगते हैं। तो सारे नाश्ते हम इसी तरीके से बना लिए हैं। और इसे ना आप बनाकर फ्रिज में भी रख सकते हैं स्टोर करके। तो अगर आपको शाम को खाना है तो सुबह इतना बना कर रख लीजिए, फिर शाम को फ्राई कर लीजिएगा, या फिर मॉर्निंग में खाना है तो रात में इतनी तैयारियाँ करके इतना बना के फ्रिज में आप रख सकते हैं। तो देख सकते हैं बहुत ही अच्छा लग रहा है ना। तो चलिए अब चलते हैं फ्राई करने की तरफ। तो इसे हमें मीडियम फ्लेम पर फ्राई करना है। तो एक बारी में जितना पैन में आएगा उतना ही डालिएगा, बहुत सारा नहीं, क्योंकि साबूदाना है ना, तो अगर बहुत ज़्यादा डाल देंगे तो वापस में चिपक भी जाते हैं।
तो जब ये एक तरफ से अच्छे से फ्राई हो जाएगा तब इसको हम पलट देंगे और इसे हर तरफ से बढ़िया से फ्राई कर लेंगे गोल्डन होने तक। तो देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया से ये फ्राई हो चुका है। तो चलिए अब इसको हम निकाल लेते हैं। तो सारे साबूदाने के नाश्ते को हम इसी तरीके से फ्राई कर लेते हैं। आप इसको सेलो फ्राई या डीप फ्राई भी कर सकते हो, जैसा आपको पसंद हो। तो ये लीजिए, हमारा ये नाश्ता तो बनकर हो चुका है रेडी, जो कि बहुत ही अच्छा लग रहा है और खाने में इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया लगता है। ऊपर की लेयर काफ़ी क्रिस्पी होती है, अंदर से थोड़ी सॉफ्ट होते हैं। तो लग रहा है ना बहुत ज़्यादा टेस्टी। तो आप इसको चाय चटनी किसी के साथ भी खाइए, बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा खाने में। इसका टेस्ट बहुत मस्त लगता है। तो उम्मीद करते हैं आज की रेसिपी आपको आई होगी पसंद। तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। इस तरीके की नाश्ते की बहुत सारी रेसिपीज़ आपको हमारे चैनल पर देखने को मिल जाएंगी। तो इस रेसिपी को आप ट्राई कीजिए, फीडबैक शेयर करना मत भूलिएगा। हम मिलते हैं ऐसे ही एक और नई इंटरेस्टिंग रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।